नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज है संडे और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संडे को हम करते हैं क्यू एन ए सेशन, जिसमें epfo से जुड़े सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता हूं। वीडियो में आगे बढ़े से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर पीएफ से जुड़े आपके भी कुछ ऐसे सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। और आज की वीडियो का पहला सवाल है कि पीएफ और पेंशन का पैसा एक साथ बैंक अकाउंट में क्यों नहीं आता है? तो इस सवाल का जवाब ये है कि पीएफ और पेंशन का पैसा एक साथ बैंक अकाउंट में इसलिए नहीं आता है क्योंकि पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा निकालने के लिए, यानी कि पीएफ और पेंशन का पूरा पैसा निकालने के लिए दो फॉर्म सबमिट किए जाते हैं। एक है फॉर्म 19 और दूसरा है फॉर्म 10C, और ये दोनों ही फॉर्म अलग-अलग टाइम पर सेटल होते हैं। यानी कि अगर पहले फॉर्म 19 सेटल हुआ तो आपके बैंक अकाउंट में पहले पीएफ फंड का पैसा आएगा, इसी तरह से उसके बाद में फॉर्म 10 से सेटल होगा तो उसके बाद में आपको पेंशन फंड का पैसा आपके बैंक अकाउंट में आएगा। वैसे ही अगर पहले फॉर्म 10 से सेटल होता है तो पहले पेंशन फंड का पैसा आपके बैंक अकाउंट में आएगा और उसके बाद फॉर्म 19 के जरिए पीएफ फंड का पैसा आपके बैंक अकाउंट में आएगा। तो इसलिए पीएफ और पेंशन का पैसा एक साथ बैंक अकाउंट में नहीं आता है। और आज की वीडियो का अगला सवाल है कि 20 दिन हुए हैं जॉब करते हुए, अब जॉब छोड़ना चाहता हूं, तो क्या रिजाइन देते हुए नोटिस पीरियड भी पूरा करना पड़ेगा? तो इस सवाल का जवाब देने से पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर कोई एम्प्लॉय अपनी जॉब छोड़ना चाहता है तो उसे जॉब छोड़ने की प्रोसेस को फॉलो करना ही चाहिए। यानी कि उसे जॉब छोड़ते समय अपने एम्प्लॉयर को रिजाइन लेटर देना चाहिए और नोटिस पीरियड पूरा करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर केस थोड़ा अलग है कि एम्प्लॉय ने 20 दिन पहले ही जॉब ज्वाइन की है और अब वो अपनी जॉब छोड़ना चाहता है, तो नोटिस पीरियड पूरा करे या नहीं? तो देखिए, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो यही है कि उस एम्प्लॉय को ऐसी कंडीशन में अपने एम्प्लॉयर से बात करनी चाहिए। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बात करने से ही निकल सकता है। और आज के वीडियो का अगला सवाल है कि मेरा claim settle दिखा रहा है लेकिन पीएफ पासबुक से अभी पैसा नहीं कटा है और ना ही claim settle का मैसेज आया है। तो इस सवाल का जवाब ये है कि अगर आपको ये पता लग चुका है कि आपका claim settle हो गया है लेकिन आपके पीएफ पासबुक से पैसा नहीं कटा है और claim settle होने का मैसेज भी आपको नहीं मिला है, तो ना तो इसमें कोई परेशान होने वाली बात है ना ही घबराने वाली बात है, क्योंकि अगर आपका claim settle हुआ है तो पीएफ का पैसा आपको जरूर मिलेगा। और आज की वीडियो का आखिरी सवाल है कि claim settle बता रहा है फिर भी पैसा अभी तक नहीं आया है, तो वो कब तक आएगा? तो इस सवाल का जवाब जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि अगर आपका claim settle हुआ है तो पीएफ का पैसा आपको जरूर मिलेगा, लेकिन यहाँ पर कंडीशन ये है कि claim settle बता रहा है और पीएफ का पैसा नहीं मिला है तो पैसा कब तक आएगा? तो मैं यहाँ आपको बता दूं कि claim settle होने के बाद थ्री वर्किंग डे के अंदर अंदर पीएफ का पैसा आपको मिल जाएगा। तो ये थे आज की वीडियो के सवाल और उनके जवाब। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि पीएफ अकाउंट से जुड़े अगर आपके भी कुछ ऐसे सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।